Hi winners, I hope you all are well. This side Rajeev Anand. Welcome to Crypto Marg YouTube channel, crypto का रास्ता। विनर्स, आज की इस वीडियो में सबसे पहले बात करते हैं Aptos, one of the most trending project on Twitter, जिसकी स्टार्टिंग से ही एक बहुत बड़ी हाइप के साथ solana killer जिसे बोला जा रहा था, आज Aptos अपनी उन उम्मीदों पर अभी तक खरा नहीं उतर पाया है। हालांकि अगर मैं cryptocurrency मार्केट की तरफ से बात करूं तो ग्लोबल रैंक 51 का आ चुका है। बहुत सारी cryptocurrency मार्केट के अंदर ऐसे crypto टोकन्स हैं जो सर्वाइव कर रहे हैं, स्ट्रगल कर रहे हैं टॉप 100 की पोजीशन के लिए, लेकिन Aptos लेयर 1 blockchain होने के बावजूद और एक बहुत बड़ी हाइप और उसके साथ साथ 4 ईयर की डेवलपमेंट के सपोर्ट से पहले ही 2 या 3 दिन के अंदर टॉप 100 प्रोजेक्ट में आ चुका है। 51 का रैंक है। लेकिन फिर भी ना जो एक्सपेक्टेशन थी Aptos से, उन एक्सपेक्टेशन पर अभी तक Aptos खरा नहीं उतरा है। तो क्या आने वाले फ्यूचर में बहुत जल्द Aptos से रिलेटेड जो इन्वेस्टर्स की बड़ी एक्सपेक्टेशन है, क्योंकि आप भी जानते हैं ये काफी बड़ा प्रोजेक्ट है, ऑलरेडी 620 रुपीस के, अ, पोटेंशियल्स पर रन कर रहा है। इसका अगर मैं एक पर्टिकुलर टोकन की बात करूं तो स्मॉल इन्वेस्टर्स के लिए ये टोकन लेना मेरे हिसाब से बहुत ज्यादा क्रूशियल हो जाएगा, बहुत मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि, अ, जो मतलब 1 रुपये, 2 रुपये या 1 रुपये से कम में, अ, पॉइंट टू थ्री जीरो वाले टोकन्स को बाय करने में ज़्यादा इंटरेस्ट दिखाते हैं, वो इतना महंगा टोकन मेरे हिसाब से नहीं बाय करते। तो डेफिनेटली इस टोकन के बैकएंड में वर्ल्ड के बड़े इन्वेस्टर्स हैं, ओके, जो काफ़ी बड़ा पैसा crypto टोकन में लगाते हैं अगर उन्हें कहीं ना कहीं पर पोटेंशियल दिखता है तो। और Aptos में सच में वो पोटेंशियल दिखाया जा रहा था, बताया जा रहा था, हाइप थी, 4 ईयर की डेवलपमेंट थी, सिलिकॉन वैली टीम थी, तो कहीं ना कहीं पर अभी उन एक्सपेक्टेशन पर Aptos नहीं उतरा है। और क्या Aptos इससे भी ज्यादा डाउन जा सकता है, उसके ऊपर पूरी बात करते हैं। और एग्जैक्टली कम्युनिटी की तरफ से और solana killer को किस लेवल तक प्रूव कर पाएगा Aptos आने वाले फ्यूचर में, इसके ऊपर इस वीडियो में पूरी बात करते हैं। तो Aptos से रिलेटेड एक आर्टिकल शेयर किया गया है, What should investors expect from this Silicon Valley project? अब एग्जैक्टली इन्वेस्टर तो यही प्रेडिक्ट कर रहे थे कि जिस हिसाब से ये एक लेयर 1 blockchain है, उस हिसाब से जो प्रोमिसेस किए गए थे Aptos की फाउंडेशन की तरफ से, वो प्रोमिसेस अभी पूरे होते बिल्कुल भी दिखाई नहीं दिए। Aptos was referred as a Solana killer, इसको solana killer का नाम दिया गया है। और डेफिनेटली अगर मैं टीपीएस की बात करूं, ट्रांजैक्शन पर सेकंड स्पीड की बात करूं, तो Aptos मैंने एक वीडियो में आपको दिखाया भी था कि ethereum के बाद अगर आप बात करो तो पोलकाडोट, पोलकाडोट की अगर हम बात, बात करें सो वी हैव, uh, एवेलांचे भी है, वी हैव, um, solana, और उन सबको ओवरटेक करके we have new Aptos blockchain. ठीक है, तो एग्जैक्टली अब ये चैलेंज है कि ये एक प्लेज ली गई थी कि एक लाख ट्रांजैक्शंस पर सेकंड की जो स्पीड है वो चैलेंज है, और उस चैलेंज को रियलिटी में अर्ली डेज में लेकर आना, कन्वर्ट करना या रन करवाना, ये एक बहुत बड़ी प्लेज थी। हालांकि प्रेजेंट टाइम की अगर मैं बात करूं तो 11.8 ट्रांजैक्शन पर सेकंड की स्पीड पर Aptos जो है वो इस टाइम पर स्पीड को मैनेज कर पा रहा है। अब 11.8 की मैं बात करूं तो कहीं ना कहीं पर आप इसका कंपैरिजन सीधा-सीधा कीजिए एवेलांचे से या फिर solana से। solana से तो ये बहुत कम है अभी, और हालांकि सोल किलर का नाम दिया गया था, बट अभी उसके कंपैरेटिवली ये बहुत कम जो है वो टीपीएस अभी तक निकली है। एक तो हो गया ये रीजन कि जो स्पीड एग्जैक्टली, अ, एक्सपेक्ट की जा रही थी वो ट्रांजैक्शन पर सेकंड की स्पीड अभी तक बनी नहीं है, तो अभी तक एवरेज जो है वो one eleven point eight transaction per second speed है, तो डेफिनेटली वो प्राइस अभी तो स्टार्टिंग में एक्सपेक्ट नहीं किया गया। दूसरा, अब यहां पर अगर मैं बात करूं कि जो सप्लाई है Aptos की वो एक बिलियन से थोड़ी सी ज्यादा है। ओके, तो अब इस टाइम पर 82.83 मिलियन APT जो है were actively staked with 102 validator involved. Net worth was the fact that 6.78 million transaction had taken place on the chain. मतलब Aptos की blockchain पे अभी तक 6.78 मिलियन ट्रांजैक्शन ही हुई है। ओके, और उसकी जो एवरेज स्पीड है वो 11.8 है। मतलब अभी ये कहीं ना कहीं पर मेरे हिसाब से पोलका डॉट की स्पीड पर अप्रॉक्स अगर मैं देखूं तो उसी के आसपास रन कर रही है, और इसको बोला गया था सोल किलर, solana killer. तो ये एक तो ये बहुत बड़ा नेगेटिव इंपैक्ट रहा। अब यहां पर देखिए, according to the Aptos Foundation, the Silicon Valley based team, it took 4 year for the apt to come into life. 4 साल लगे इस apt को, Aptos token को इस पर्टिकुलर crypto लाइफ में लाने के लिए। This was revealed in the Medium post. एक मीडियम जो आप जानते हैं, मीडियम की एक पोस्ट में इसको रिवील किया गया था और उसको पब्लिक किया गया था 17 अक्टूबर को, और दो ही दिन में ट्विटर पर लगातार ट्रेंड, और उस ट्रेंड का बेनिफिट जो है वो अभी तक बड़े इन्वेस्टर्स को नहीं मिल पाया है। So the foundation noted that Aptos built on the project for more people to access decentralized application. The Medium post read, ये प्रॉपर मीडियम की पोस्ट थी। अब यहां पर देखिए 573.75 मिलियन डॉलर की जो वॉल्यूम है एग्जैक्टली आई नाइनटीन्थ ऑफ अक्टूबर को, और वो एक तरीके से 1.8 बिलियन तक गई, 1.89 बिलियन डॉलर तक। और जो apt के इन्वेस्टर्स थे उन्हें प्रॉफिट का ज़्यादा डिमांड थी या कहीं ना कहीं पर एक्सपेक्टेशन बहुत थी। बट अब अगर आप देखें 22 अक्टूबर को वो जो होल्डिंग्स है ना वो क्विकली सेल ऑफ होकर, अब आप ये इंपैक्ट इस चार्ट से आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि ये देखिए ये 19 अक्टूबर का चार्ट है एंड लुक एट दिस, ये ट्वेंटी, अ, 19 अक्टूबर को शाम के आसपास, और ये 20 अक्टूबर को कम होता होता 21 अक्टूबर तक देखिए सीमलेसली बिल्कुल डाउन आ गया। क्यों? अब ये थोड़ा सा 21 अक्टूबर को शाम को बढ़ा क्योंकि 2-4% का Aptos बढ़ना शुरू हुआ था। तो यानी कि इन्वेस्टर की प्रिडिक्शन थी कि ये प्राइस, जैसे मैं आपको बता ही रहा था कि सोल किलर है तो कम से कम हजार रुपए से शुरू होना चाहिए जिस हिसाब से ट्रांजैक्शन पर सेकंड थी। तो ये ओवरऑल ही आठ डॉलर के आसपास आया। देखिए यहां पर लिखा हुआ विच टू का प्राइस ऑफ eight point three five, three four dollar. Okay, ये प्राइस 19 अक्टूबर को आया ही आठ पॉइंट चौंतीस डॉलर का और इस टाइम पर कॉइन मार्केट कैप पर सेवन पॉइंट फोर टू के आसपास जो है ये, अ, रन है। उससे थोड़ा सा ज्यादा बढ़ चुका है क्योंकि इस टाइम पर 4.45% जो है वो इंक्रीज भी है, तो इससे थोड़ा सा आप ज्यादा लगा लीजिए, इससे ज्यादा फर्क नहीं आया है, सेवन पॉइंट फोर फोर हो गया होगा अगर इसको कंपैरेटिव करें हम यूएसडीटी से। तो ये इस टाइम पर 1.68%, ये आर्टिकल 10 घंटे पहले का है और अभी जो है वो फोर पॉइंट फोर फाइव पर, अ, परसेंट बढ़ा हुआ है। तो 7.50 के आसपास का जो प्रेस टाइम है वो ट्रेडिंग चल रही है। तो कहीं ना कहीं पर अब इसकी कम्युनिटी का ये कहना है कि ये एक चैलेंज है स्टार्टिंग से ही, बट जैसा हम लोग, अ, ऑब्जर्व कर रहे हैं अपनी blockchain को, लेयर वन blockchain फाउंडेशन को, उसी हिसाब से ये ट्रांजैक्शन पर स्पीड जो है वो आने वाले टाइम में डेफिनेटली वर्थ बनाएगी। बट कहीं ना कहीं पर एक मेजर कंसर्न ये निकल कर आया कि एक ऐसा प्रोजेक्ट लेयर वन blockchain का जिसकी ट्रांजैक्शंस को solana से ऊपर बोला जा रहा था और उसका सबसे बड़ा जो, अ, बैक एंड स्ट्रॉन्ग पॉइंट था वर्ल्ड की लीडिंग एक्सचेंज में स्टार्टिंग से लिस्टिंग था, बाइनेंस, एफटीएक्स और apt उनका पार्ट एक ही दम बना, स्टार्ट लिस्टिंग ही बाइनेंस और एफटीएक्स और कॉइनबेस से हुई। तो उसका अभी एक लॉन्ग, अ, जो बेनिफिट था स्टार्टिंग डेज में, क्योंकि आप देखते हैं जब ऐसा प्रोजेक्ट आपने कई बार सुना होगा जिस प्रोजेक्ट की बहुत ज्यादा हाइप होती है तो वो प्रोजेक्ट अचानक से, चाहे वो 5 रुपए 10 रुपए पे लॉन्च हो, अचानक से वो प्रोजेक्ट चला जाता है बहुत बड़ा और एकदम से डाउन आता है। तो ना तो ये अभी बहुत बड़ा गया है और ना ही सच बताऊं तो ये अभी बहुत ज्यादा डाउन आया, क्योंकि आठ पॉइंट चौंतीस डॉलर मैक्सिमम है, seven point four, अ, फोर फाइव फोर सिक्स के आसपास चल रहा है। तो ना तो बहुत ज्यादा मतलब बड़ा है ना ही बहुत ज्यादा घटा है। एक पॉजिटिव न्यूज ये है कि एकदम डाउन भी नहीं हुआ, हालांकि सेलिंग की जो न्यूज है वो है, बट सेलिंग भी इतने लेवल पर नहीं हुई कि अचानक से लोगों ने बड़ा पैसा इन्वेस्ट करके सेल कर दिया। तो पॉजिटिव पॉइंट ये है। लेकिन एक नेगेटिव पॉइंट है कि इसको बोला सोल किलर जा रहा था, वन लाख सिक्सटी थाउजेंड, अ, पर सेकंड की स्पीड से ज्यादा इसको बोला जा रहा था, वो एग्जैक्टली अभी तक नहीं हो पाया है। और अभी जो मेंटेन एवरेज स्पीड है वो 11.8 ट्रांजेक्शन किया, तो अभी ये कंपैरेटिवली solana से काफी डाउन में है, बहुत नीचे है। अगर अभी एवरेज स्पीड जिस हिसाब से बोला गया है वैलिडेटर्स के हेल्प से, अगर ये वैलिडे-, अ, स्पीड एवरेजली इंट्रोड्यूस होती है, काफी बड़ी बनती है, so definitely one day Aptos is going to be the Solana killer as the community say. But please keep it in mind, you are in the highly volatile market, so please if you want to buy any kind of crypto project, please do your own research first.
क्योंकि आप भी जानते हैं crypto मार्केट में बाइंग और सेलिंग से प्रोजेक्ट की वर्थ कुछ मैटर नहीं करती। जैसे ही बहुत ज्यादा बाइंग हुई price is going to be high, और जैसे ही सेल ऑफ शुरू हुआ और एक मैक्सिमम लेवल पर सेल ऑफ हुआ, price is going to be down. Right now we are in the highly volatile market, so please keep it in mind. So this is the overall latest update on Aptos. Thank you so much for watching this video and please do subscribe Crypto Marg YouTube channel for more updates. Thank you so much.